नमस्कार, आइए बात करते हैं आज के राशिफल के बारे में। इससे पहले Jyotish shastra से जुड़े रोचक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज मेष राशि से मीन राशि वालों का दिन कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। मेष राशि की बात करें, जल्द ही व्यावसायिक एवं रोजगार के मामले सुलझेंगे। अध्ययन में इनको एकाग्रता बनाने की आवश्यकता है। सेहत में इनके सुधार होगा। मान प्रतिष्ठा के चक्कर में यात्रा एवं खर्च होना संभव है। मेष राशि के लिए दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। वृषभ राशि की बात करें, अधीनस्थ एवं उच्च अधिकारियों से खिन्नता हो सकती है। वैचारिक मतभेद का योग है। पूर्व में किए गए निवेश से लाभ होगा। अनियमित दिनचर्याओं से स्वास्थ्य पर प्रतिकूल असर पड़ सकता है। वृषभ राशि के लिए विनम्र रहना बहुत ज़रूरी है। मिथुन राशि की बात करें तो इनके कार्य क्षेत्र में अस्थिरता रहेगी। पूजा पाठ एवं अनुष्ठान में इनका रुझान बढ़ सकता है। साझेदारी के लिए नई योजना शुरू कर सकते हैं। लंबी यात्रा करने का योग बन रहा है। यात्रा सुखद रहेगी। कर्क राशि की बात करें तो व्यापार में आय व्यय का असंतुलन चिंता पैदा कर सकता है। महिला वर्ग को स्वास्थ्य की चिंता रहेगी। इस राशि वाले जातकों के लिए शत्रु परास्त होंगे और वैवाहिक निर्णयों में जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। सिंह राशि की बात करें तो मेहमानों के आने से घर में चहल पहल रहेगी। रिश्तेदारों एवं मित्रों से सावधानी बरतें। धार्मिक कार्यों में रुचि बढ़ सकती है। जोखिम उठाने से बचें, अन्यथा नुकसान हो सकता है। सिंह राशि वाले जातकों को आर्थिक लाभ होने का योग है। कन्या राशि की बात करें तो वैवाहिक चर्चाओं में इनको सफलता मिल सकती है। आकस्मिक लाभ के चक्कर में तनाव बढ़ सकता है। निजी बातें दूसरों से बिल्कुल भी शेयर ना करें। इनकी धर्म के प्रति आस्था बढ़ेगी। तुला राशि की बात करें तो इन्हें स्वास्थ्य संबंधी परेशानी रह सकती है। स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें। थोड़ी ही मेहनत करने से इनके भाग्योदय में सहायता मिल सकती है। शुभ अशुभ समाचारों के कारण कार्यक्रम में बदलाव हो सकता है। इस राशि वाले लोग व्यर्थ के विवादों से दूर रहें। दोस्तों, वृश्चिक राशि की बात करें तो नौकरी एवं व्यापार में धैर्य से काम लें।
आर्थिक कारणों की वजह से रिश्ते में दरार आ सकती है। मांगलिक कार्यों में खर्च होना संभव है। वृश्चिक राशि की बात करें तो ऐसे जातक किसी नए काम या योजना को लेकर परेशान रह सकते हैं। खर्च पर नियंत्रण रखें, आर्थिक समस्या हो सकती है। धनु राशि की बात करें तो अनावश्यक यात्राओं से इन्हें बचना चाहिए। दूसरों पर भरोसा करना बहुत ही भारी पड़ सकता है। व्यवहार में उदारता बरतें, प्रतिष्ठा आपकी बढ़ेगी। संतान की पढ़ाई को लेकर चिंता रह सकती है। मकर राशि की बात करें तो नई योजना व्यापार में लाभकारी हो सकती है। दाम्पत्य जीवन बड़ा ही सुखमय रहेगा। रिश्तों में दरार दूर होगी। मकर राशि के लिए यात्रा का योग बन रहा है। सफर में सावधानी बरतें। जरूरतमंदों की मदद करके खुशी मिलेगी। व्यवहार को शांत रखें, दिन बड़ा ही शुभ रहेगा। कुंभ राशि की बात करें, लापरवाही से स्वास्थ्य संबंधी विकार हो सकता है। घरेलू एवं व्यावसायिक मामलों को मिलकर निपटाएंगे तो सफलता मिलेगी। जीवन साथी की भावनाओं का सम्मान करें। जीवन साथी के साथ वैचारिक मतभेद हो सकता है, इसलिए धीरज बनाए रखें। मीन राशि की बात करें तो इन्हें एकाएक लाभ की संभावनाएं बन सकती है। परिवार में भेदभाव से तनाव बढ़ सकता है। लेन देन में सावधानी बरतना बहुत ज़रूरी है। स्वतंत्र विचारों से अलग पहचान बनेगी। उत्तम स्वास्थ्य एवं आर्थिक लाभ का योग है। सोच समझकर निवेश करेंगे तो निश्चित ही सफल होंगे। अगली जानकारी के लिए जुड़े रहे मेरे चैनल Jyotish ek divya prakash से।